पहले मैं दो तीन बात आपसे कहना चाहता हूं, खास तौर पर भाजपा, आर एस एस और मीडिया के गठबंधन के साथ जो गठबंधन है भाजपा का, उस पर मेरा कहना यह है कि मैं भाजपा के और नरेंद्र मोदी जी से और मीडिया से जानना चाहता हूं कि एक व्यक्ति सत्ताईस सालों से गुजरात में मुख्यमंत्री था और नौ सालों से प्राइम मिनिस्टर है। एक पुल खत्म होने के बाद तीन दिन लगता है वहां जाने में, तैंतीस करोड़ रुपया वो खर्च करते हैं सिर्फ प्रधानमंत्री को ले जाने में। बंगाल जाते हैं तो कहते हैं कि ममता दीदी का पुल टूट गया, भगवान भी साथ नहीं है। तो जिस भगवान का नाम ये ले रहे हैं, लेते हैं, भगवान के नाम पर वोट बटोरते हैं, तो क्या गुजरात के पुल टूटने के बाद भगवान इनको साथ दे दिया? ममता दीदी का साथ नहीं था। एक दूसरी चीज, सत्ताईस साल और नौ साल पी एम और सी एम रहने के बाद एक बात हमको सीधा बता दीजिए, छप्पन इंच की सीना जो प्रेस वाला लिखता है, ए भैया बाईस करोड़, हमको बहुत क्लियर समझिए, बाईस दिनों से एम्स का साइबर हैकर ने हैक कर लिया, पांच किलोमीटर के रेडियस पर पी एम है, और एक महीना से मैं आपको बता दूं कि पी एम साहब और होम मिनिस्टर साहब गुजरात में हैं। देश का मुद्दा उनके लिए गौण हो गया। जब आप इतना काम कर रहे थे तो आपको गुजरात में घरे घर जाने की जरूरत क्या पड़ी? और ऐसा कौन सा मुद्दा था पी एम साहब, ना हिंदू मुसलमान, ना मंदिर मस्जिद, पुल टूटा, ना आपके मीटिंग में भीड़ थी, ना कोई क्रिएशन था, और आप उसको एक सौ छप्पन पूरी सिस्टम, पूरी चीजों को हैक कर E D, I T, C B I से पूरा सिस्टम को डराकर आपने आदिवासी के विधायक का किडनैप किया, हमला किया। आप गुजरात के बारे में कह रहे हैं कि हमने चुनाव, मोदी जी ने चुनाव जीत लिया, मोदी के नाम पर हमने चुनाव जीता। हम यह जानना चाहेंगे, हिमाचल में मोदी जी बाईस बार गए, राष्ट्रीय अध्यक्ष का घर नड्डा जी का घर हिमाचल है, राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी कई बार गए। देश को आप यह बताइए कांग्रेस यदि राहुल गांधी जी गए होते एक बार भी, दो बार भी, और मजबूती से कांग्रेस लड़ ली होती, मैं आपको दिल से कहता हूं साठ सीट कांग्रेस वहां लाती। जिस जिद के साथ कांग्रेस लड़ी थी अगले बार, उस जिद के साथ कांग्रेस यदि गुजरात में लड़ती, अरविंद केजरीवाल ये सब कोई मुद्दा नहीं है। दुनिया को पता है कि अरविंद केजरीवाल जी आर एस एस की और बी जे पी की बी टीम है, कंप्लीट। हिमाचल से भागे, उत्तराखंड से भागे, गुजरात से भागे, ऐसे जितने बड़े बड़े लोग हैं। प्रशांत किशोर जी कह रहे थे कि कांग्रेस तो कहीं नहीं जीतेगी, हिमाचल भी जमाना जब्त हो जाएगा। जितने ओपन बोलते थे, अरविंद केजरीवाल तो सरकार बना लिए। सबको पता था कि ये कांग्रेस, अरविंद जी वहां क्या करने जा रहे हैं। कांग्रेस का जो वोट था गांव में, अरविंद केजरीवाल जी को वह वोट काटना था। मैं बनिया हूं जी, मैं इंजीनियर हूं जी, तो यार बनिया हो तो फिर बनियाओं के घर में वोट क्यों नहीं मिली आपको? अरविंद जी इसका तो जवाब दे दीजिए, जब आप जाति सूचक शब्द का प्रयोग करते हैं तो। और नरेंद्र भाई मोदी जी, अमित शाह जी, मैं आपकी इज्जत करता हूं, फिर आप मीडिया के बदौलत अपने को कितना भगवान बनिएगा। गुजरात यदि नरेंद्र मोदी के नाम पर जीते तो हिमाचल, छत्तीसगढ़, राजस्थान, यू पी में चार में तीन, जबकि पूरा का पूरा पागल हो गए। क्या यहां नरेंद्र मोदी जी का नाम नहीं था? क्या यहां नरेंद्र मोदी जी की हार नहीं हुई? क्या यहां भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा जी की हार नहीं है? जो सुशील मोदी और कुढ़नी के बारे में नरेंद्र मोदी जी बोल रहे हैं, लेकिन राजस्थान, छत्तीसगढ़ और यू पी के बारे में नरेंद्र मोदी जी दो लाख छियासी हजार। सीखना होगा शिवपाल जी, अखिलेश जी और आजम खान इन लोगों से।
कि जनता भगवान होता है, एकता में ताकत होती है। कैंडिडेट को जनता के साथ भगवान के रूप में जीना होगा। कुढ़नी के बारे में नरेंद्र मोदी जी बोल रहे हैं यू मंच से, बारे बा नरेंद्र मोदी जी आप स्वयं भगवान बन जाते हैं। मैं देश से ये पूछना चाहूंगा, यदि गुजरात नरेंद्र मोदी के नाम पर, तो यूपी, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हिमाचल किसके नाम पर? भाजपा के अध्यक्ष किसके नाम पर? अरविंद केजरीवाल जी कौन है? एम सी डी में दिल्ली में क्यों नहीं चली नरेंद्र मोदी की? और अरविंद केजरीवाल जी को यह बताना चाहिए, आप देख लीजिएगा ये लोग हाइकर हैं, मैंने पहले ही कहा। अब मैं आता हूं कुढ़नी पे। सुशील मोदी जी वेंकैया नायडू से आपने इस्तीफा नहीं मांगा, नरेंद्र मोदी जी और यूपी के मुख्यमंत्री से आपने इस्तीफा नहीं मांगा। आपकी औकात नहीं है, आपकी फट जाती है, आपकी हैसियत नहीं है। हमारी बिल्ली हम ही से मियां, जिससे जिससे सुशील मोदी की पहचान बनी, ये नीतीश कुमार जी, हम उपेंद्र भाई और सब लोगों से कहेंगे, सिर्फ सोच और चीजों में बदलने की नहीं है, काम करने के तरीके में परिवर्तन करने की जरूरत है, प्रैक्टिकल होने की जरूरत है। जिस वहां नीतीश जी और गठबंधन चुनाव नहीं जी हारा है, वहां चुनाव हारा है मनोज कुशवाहा। एक साल पहले जब जदयू का वहां पर, युवा जदयू का वहां पर सेमिनार हो रहा था, तो मनोज कुशवाहा जी ने नीतीश कुमार जी का सारा फोटो वहां से पर, प, प, पंपलेट उखड़वा दिया था। ये अहंकार में चूर रहते हैं मनोज कुशवाहा जी। मंत्री थे, गाड़ी में पैर में पैर बैठा के चलते थे। एक एक जाति का इन्होंने अपमान किया था वहां। आपने छोड़ दिया एक एम एल सी के भरोसे वहां के चुनाव को, वह भी घमंडी दिनेश बाबू के सहारे वहां का चुनाव नहीं छोड़ा जा सकता था। और मैं महागठबंधन के नेता जो डिप्टी सी एम उनसे भी आग्रह करूंगा, हमारे हम लोगों को आत्ममंथन और आत्मचिंतन करने की जरूरत है।
पार्टी पर और लोगों पर एक भी राजद के अगल बगल के मजबूत एम एल ए जो जनून के साथ खड़ा होना चाहिए, मनोज कुशवाहा के आचरण और उनके व्यवहार के चलते खड़े नहीं हो पाए। ये नीतीश कुमार जी की हार नहीं है या किसी के कारण हार जीत नहीं है। ए I am am की मैंने पहले ही बोला था क्या औकात है, तीन हजार का मतलब क्या होता है। हारे हम तीन हजार से, और भी दो जादवों ने वोट काटा। मैं मानता हूं तीस प्रतिशत जादवों ने वहां वोट नहीं दिया। ये गठबंधन के चलते नहीं, सिर्फ सिर्फ मनोज कुशवाहा जी के आचरण के कारण। ना किसी को नीतीश जी से परेशानी, ना लालू यादव से, ना गठबंधन से, ना तेजस्वी जी से। वहां की हार ऐसे परोसा गया है नरेंद्र मोदी के द्वारा, लगा कि ये दो हज़ार चौबीस और पूरा बिहार जीत लिए। मैं बार बार कहता हूं, बिहार के जादवों को दारू छोड़ना पड़ेगा। मैं बार बार कहता हूं, बिहार के जादव के शीर्षस्थ माफियाओं को अहंकार छोड़ना पड़ेगा और अत्यंत पिछड़ी जाति और दलितों को पैर पकड़ना होगा। हमें पैर छूने होंगे और किसी भी जाति को हमें गाली देने से बचना होगा। पहले जो दो तीन वर्गों के खिलाफ समाज के दलित और गरीब होते थे, उसमें एक वर्ग में हम भी शामिल हो गए। ये हार नीतीश जी या गठबंधन की नहीं, ये हार छोटे छोटे अहंकार के कारण हुई है। ये हार कुछ मेरे पॉलिसी के कारण हुई है और उस पॉलिसी में मैं मानता हूं, मैं हाथ जोड़कर गठबंधन के नेता मुख्यमंत्री जी से आग्रह दो बात की करूंगा अभी तत्काल। एक, हम रोजगार देने की बात करते हैं, दूसरी तरफ रोजगार हम छीन लेते हैं। एक तरफ पासी पासी समाज को हमें उसके अधिकार के लिए फ्रीडम देना पड़ेगा और दूसरी तरफ बड़ा टेंडर जो बालू माफियाओं का है, उस टेंडर को कैंसिल करके बीस लाख तीस लाख टेंडर ब्लॉक स्तर पर करोड़ों लोग बालू के रोजगार से छपरा से लेकर बक्सर से लेकर औरंगाबाद, पूरा दियारा और टाल इलाका बालू से एक करोड़ लोग प्रभावित होते हैं। पूरा पदाधिकारी माफियाओं को सपोर्ट कर रहा है, ओवरलोड लग जाता है, जिसके चलते आम लोग छपरा, बक्सर से लेकर के दियारा से लेकर के जो रोजगार है वो प्रभावित हो चुका है। उसके ट्रक बंद हो गए हैं, उसके नाव को डुबा दिया जाता है पुलिस के द्वारा माफियाओं से पैसा लेकर। जब तक हम बालू माफियाओं को अपने मंत्रालय से, पदाधिकारियों के कोठी से बाहर नहीं करेंगे, तब तक नदी के किनारे जिस जाति का वोट बालू से प्रभावित है, आपको हृदय से वोट देने के लिए तैयार नहीं होगा। हमें आवाज देनी होगी पासी समाज के लिए। हम रोजगार सिर्फ बोले नहीं, हमें रोजगार देने की बात करनी होगी। हमें प्रैक्टिकल अप्रोच लेना होगा, हमें काम करने में विश्वास करने होंगे और जनता को भगवान मानना पड़ेगा, जनता से मिलना पड़ेगा। एक भी लोग जनता से बिहार में नहीं मिलते हैं, अपराधियों को सर चढ़ के बोलते हैं। अरे भाई, एक उदाहरण दे रहा हूं, सैंतालीस छप्पन जितना हो अनंत सिंह जी को, लेकिन वो जनता के लिए एक गिलास में पानी लेकर के खड़ा रहता है। ये कैरेक्टर है उस आदमी का। गलत है तो गलत है वो, लेकिन एक गिलास पानी लेके जनता के लिए भगवान के तरह पैर छूता है वो आदमी। हमें वैसे कैंडिडेट को टिकट देने होंगे जो जनता को भगवान समझता है। हमें अहंकारियों को टिकट देने से रोकना होगा। ये लड़ाई महागठबंधन की हार नहीं है। होली और दिवाली हैरी गहरी कना रहे गदगोजर, निर्लजता का पार सीमा पार कर चुका है बीजेपी। सबसे बड़ा आइकॉन, जिसको अपना मुख्यमंत्री आइकॉन मानता है, बुलडोजर अपराधी, सपा ने तीन सीट जीती है। सपा पर, अखिलेश के नेतृत्व पर गर्व करने की जरूरत है, वहां के गठबंधन पर गर्व करने की जरूरत है। और अंत में मैं आज भी कहता हूं, ऊंट बैठ भी जाए तो गधा से ऊंचा होता है। नीतीश कुमार बीजेपी के किसी लीडरशिप से बहुत ऊपर है। नरेंद्र मोदी पीएम हो या गुजरात में हिपोटाइज करके जीत ले, हार तय है। आने वाले समय में तेलंगाना और कर्नाटक की जीत चुनाव है, पता चल जाएगा।
कांग्रेस और राहुल गांधी की हवा में कहां ये जाते हैं। चिंता मत करिए, नीतीश कुमार का इमेज और उसका परसेप्शन नरेंद्र मोदी से कई करोड़ अरब गुना ज्यादा है। आज भी चाहे वो सेकुलर के रूप में हो, चाहे नफरत नहीं करने के रूप में हो, चाहे विकास के सवाल पर हो, बहुत क्लियर है। ये नीतीश कुमार से इस्तीफा लेने के पहले मोदी जी आपको राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा और यूपी के मुख्यमंत्री और अमित शाह जी से इस्तीफा लेने मांगना चाहिए। आप थेथरलॉजी मत करिए, आप शुरू से थेथरलॉजी में विश्वास करते हैं और हम प्रैक्टिकल चीजों में। हमारी गलती है कि हमने जनता को भगवान नहीं मानते, आई कनेक्ट नहीं करते। हम ट्विटर पर और जाति के गठबंधन से कुछ नहीं होगा, होगा जनता को भगवान मानने से। और मनोज कुशवाहा जी जैसे व्यक्ति को टिकट, आप नीतीश कुमार को गाली भी दीजिएगा, पोस्टर भी फाड़िएगा और अन्य जाति को गाली भी दीजिएगा और वोट भी लीजिएगा, ये संभव नहीं है, ना था ना होगा। धन्यवाद। मैंने कहा ऊंट बैठ भी जाए तो गधा से ऊंचा है। जो अपने मियां मिट्ठू बनते हैं अपने पिछवाड़े क्यों नहीं देखते कि हिमाचल, छत्तीसगढ़, राजस्थान, यूपी ढाई लाख से ऊपर चुनाव जीते हैं। आर एल डी, सपा, कुढ़नी पर हमें थोड़ा सा संशोधन की जरूरत है। सर मैं बार बार सर मैंने मैं बार बार आपको कह रहा हूं, महागठबंधन में हमें अहंकार को त्यागना होगा, हमें एक साथ चलना होगा।
लेकिन महागठबंधन की जीत कहाँ हुई तीन बाई इलेक्शन में?
सपा एक साथ चली, अहंकार को त्यागा, जनता को भगवान माना। मैनपुरी के कैंडिडेट, आर एल डी के नेता अखिलेश और शिवपाल ने, तो जनता खड़ी हो गई। हमें काम करने से ज्यादा रोजगार छीन रहे उस पर, और हमारी पॉलिसी, और सही कहा आपने, अनंत सिंह थे तो चुनाव जीते हैं, यह मैं स्वीकार करता हूं। मैं यह स्वीकार करता हूं कि हमें दलित और अत्यंत पिछड़ों में काम करने, उसको भगवान मानने की जरूरत है। सत्ता में हम हैं, इसीलिए हमसे लोग इकरार कर रहे हैं, नफरत नहीं कर रहे हैं, प्यार करते हैं, इसीलिए उन्होंने इकरार किया। कुढ़नी के जनता ने कहा कि मैंने मनोज कुशवाहा को सबक सिखाया है, महागठबंधन को नहीं। मैं अभी सिर्फ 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 नरेंद्र मोदी जी की बात करूंगा जो फेल है, बीजेपी फेल है, मेरा व्यक्तिगत कोई मतलब नहीं है। नीतीश कुमार जी या महागठबंधन को चैलेंज करने की हिम्मत नहीं है। यदि हम एक होकर अपनी पॉलिसी को चेंज करें, गलत लोगों को तवज्जो ना दें और जनता को भगवान करें, बालू से जोड़े रोजगार की के लोगों के लिए हमें एक्ट बनाने और पॉलिसी चेंज करने की जरूरत है और पासी समाज के अधिकार को देने की जरूरत है। मेरा सवाल आज इतना ही है।